Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक देखेंगे। जैसे कि आपको पता है कि हमने रिसेंटली ही हमारे चैनल के ऊपर एक नई प्लेलिस्ट ऐड की है जिसका नाम है financial education. उसमें हम रिलेटेड टू फाइनेंशियल्स कुछ टॉपिक डिस्कस करते रहते हैं। तो आज के दिन के लिए मैंने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक चुना है। अ, अगर आपने टाइटल देखा होगा तो आपको पता होगा कि asset Vs Liability, तो इसके बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, जब भी हम financial रिलेटेड सोचते हैं तो हमारा एक टारगेट रहता है कि हम financial फ्रीडम किस तरह से पा सके, लेकिन जो financial रिलेटेड बेसिक कॉन्सेप्ट रहते हैं उसके बारे में हमें कुछ पता नहीं होता, या तो हमें थोड़ा मिसगाइड रहता है वो रिस्पेक्टिव इंफॉर्मेशन के बारे में, और उसके वजह से हम जो भी financial रिलेटेड कुछ भी एक्टिविटी करते रहते हैं तो वो सही डायरेक्शन में नहीं करते और उसके वजह से हमें financial फ्रीडम जल्दी से जल्दी नहीं मिलता। तो आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसके ज़रिए आपको पता लग जाएगा कि किस तरह से हमें investment वगैरह करना चाहिए, जो financial रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट्स रहते हैं उसको किस तरह से समझना चाहिए। और अगर हम प्रॉपरली जो भी हम हमारी investment करते हैं अगर उसे प्रॉपरली करेंगे तो डेफिनेटली जो भी financial फ्रीडम रहता है वो जो हमारा गोल रहता है उसके डायरेक्शन में हम जाते रहेंगे। तो मैंने एक सिंपल सा एक प्रेजेंटेशन प्रिपेयर किया है, उसके ज़रिए हम समझ लेने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, मैंने कुछ स्लाइड्स बना के रखे हैं, तो उसके ज़रिए हम समझ लेने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से हम financial फ्रीडम की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे हम ये भी देखेंगे कि asset और liability क्या रहते हैं और उसमें डिफरेंस क्या है। तो हमें कौन रिच बनाएगा, asset हमें रिच बनाएगा या तो liability. दोस्तों, जनरली क्या होता है कि हम कभी-कभी liability को ही asset समझ लेते हैं और उसमें हम invest करते हैं, जो कि वो बेसिकली liability रहते हैं और वो कंटिन्यूस बेसिस पे हमें उसमें खर्चा करना पड़ता है और डेफिनेटली जो भी investment रहती है वो बढ़ने के बजाय हमें कम होती हुई दिखती है, राइट। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि asset क्या रहती है और liability क्या रहती है। तो सिंपल सी अगर हम डेफिनेशन देखेंगे तो asset यानी कोई भी ऐसी चीज़ कि जो आपको कंटिन्यूस बेसिस पे पैसा देती रहेगी, इसे हम asset कहते हैं। और liability यानी कोई भी ऐसी चीज़ जो कंटिन्यूस बेसिस पे आपसे पैसा लेती रहेगी, राइट। तो ये जनरल डिफरेंस है asset और liability में, यानी कि asset कोई भी ऐसी चीज़ रहेगी जो आप, आपको पैसा देती रहेगी कंटिन्यूस बेसिस पे और liability आपसे पैसा लेती रहेगी। तो ये बेसिक डिफरेंस है asset और liability में। अभी अगले स्लाइड में हम देख लेते हैं कि asset के कुछ एग्जाम्पल हम देखेंगे और liability के कुछ एग्जाम्पल देखेंगे। इसके ज़रिए आपको डेफिनेटली ये डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। तो हमने asset के नीचे लिखा है फिक्स्ड डिपॉजिट। हम जो भी बैंक में एफडी करते हैं वो डेफिनेटली हमारी asset है, क्योंकि एफडी करने के बाद हमें फिर उसमें कुछ पैसा खर्चा नहीं करना पड़ेगा। वो जब भी मैच्योर होगी तो हमें उससे बेनिफिट ही मिलेगा, उससे हमें प्रॉफिट ही होगा, राइट। रेंट जनरली जब भी हम कोई भी मान लीजिए कि हम जो भी हमारी प्रॉपर्टी रहेगी, जब भी हम वो रेंट पे देते हैं तो उसका भी हमें income मिलते रहता है, तो वो भी हमारी asset है क्योंकि उससे हमें रेंट मिल रहा है। जो भी हम stock market में stocks खरीदते हैं, अगर हम अच्छी तरह से स्टडी करके stock को लॉन्ग टर्म के लिए खरीदेंगे और अच्छा खासा stock रहेगा तो वो stock आगे जाकर stock की प्राइसेस में भी बढ़ोतरी होगी और वो हमें डिविडेंड भी देता जाएगा, तो वो भी हमारी asset ही है क्योंकि वो हमें कंटिन्यूस बेसिस पे पैसा दे रही है। म्यूचुअल फंड भी उसी तरह से जो कि market पे ही डिपेंड रहते हैं, वहाँ पे भी अगर हम पैसा invest करते हैं, market में अच्छी खासी मूवमेंट आती है, हम अच्छा खासा म्यूचुअल फंड चूज़ करके उसमें invest करते हैं और आगे जाकर उसमें भी बढ़ोतरी होती है तो वो भी हमें डेफिनेटली प्रॉफिट ही देगा, राइट। तो वो भी हमारी asset ही है। अगर हम कोई लैंड खरीद लेते हैं और कुछ सालों बाद अगर अच्छी खासी प्राइस मिलने के बाद हम उसे बेच देते तो उसमें भी हमें प्रॉफिट ही मिलेगा, या तो उसको invest करके यहाँ पे भी हम रेंट पे देकर किस तरह से भी हम यहाँ पे भी income जनरेट कर सकते हैं। यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ जो कि हम इस्तेमाल करके invest करके उससे हमें कंटिन्यूस बेसिस पे हमें प्रॉफिट मिल रहा है, income हमारा या तो अर्निंग हम हमारी जनरेट हो रही है, तो वो कोई भी चीज़ है उसे हम asset कहेंगे। और यहाँ पे liability के नीचे आप देख सकते हैं हाउस। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो भी हाउस है अगर हम किराए पे देंगे तो वो हमें रेंट जनरेट करेगा, तो वो हमारी asset हो जाएगी। लेकिन अगर हमारा हाउस है और उसमें हम खुद रहते हैं तो वो हमें फिर रेंट जनरेट करके नहीं देगी, यानी कि उससे हमें income नहीं होगा, अर्निंग नहीं होगी, राइट। तो जो भी हाउस है वो हमारी liability बन जाएगी क्योंकि हमें वो जो भी हाउस है उसका मेंटेनेंस करना पड़ेगा, राइट। तो मेंटेनेंस हमें कंटिन्यूस बेसिस पे करना पड़ता है, तो वो कंटिन्यूस बेसिस पे हमसे पैसा ही लेते जाएगी मेंटेनेंस के लिए। सेकंड हमने एग्जांपल लिया है कार का। अभी हम यहाँ पे कोई कार खरीद लेते हैं तो कार खरीदने के बाद कार का मेंटेनेंस आता है, सर्विसिंग आती है, इंश्योरेंस पे करना पड़ता है, पेट्रोल उसमें डलवाना पड़ता है। तो जो भी हम कर रहे हैं वो कंटिन्यूस बेसिस पे हमें करना पड़ता है। तो कार लेने के बाद वो हमारी liability ही बन जाती है क्योंकि कंटिन्यूस बेसिस पे वो हमसे पैसा लेती ही रहती है। अगर हम कोई लोन ले रहे हैं, कर्जा ले रहे हैं, तो कर्जा लेने के बाद भी हमें उसमें पे आउट करना पड़ेगा, कंटिन्यूस बेसिस पे हमें उसके लोन क्लियर करने पड़ेंगे, उसका जो हफ्ता है वो हमें कंटिन्यूस बेसिस पे भरना पड़ेगा, तो लोन भी हमारी liability ही हो जाती है। और जो हमारे रेगुलर बिल्स रहते हैं, टेलीफोन बिल रहेगा, लाइट बिल रहेगा, जो कि हमारे रेगुलर हॉस्पिटल बिल रहेगा, ये हमारी liability है क्योंकि ये हमसे पैसा लेती रहती है।
राइट। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाउस को वो अपनी प्रॉपर्टी या asset कंसिडर कर लेते हैं और उसे उसमें पैसा invest करते हैं और उसमें वो खुद ही रहते हैं। अगर वो खुद ही वो पर्टिकुलर हाउस में रहेंगे तो वो asset किस तरह से हो जाएगी, क्योंकि वो आपको पैसा तो नहीं देगी बल्कि मेंटेनेंस के ज़रिए और, और भी ज-, अ, कुछ, अ, रीज़न रहेंगे उसके ज़रिए वो आपको उसके लिए पैसा ही देना पड़ेगा। तो बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर कोई भी प्रॉपर्टी रहेगी उससे आपको रेंट मिलेगा तो वो asset हो जाएगी, लेकिन, लेकिन वो प्रॉपर्टी से आपको रेंट नहीं मिलता तो आपके लिए वो liability हो जाएगी, राइट। तो ये बेसिक, अ, कुछ एग्जाम्पल हो गए asset और liability के बारे में। तो इसके ज़रिए एग्जाम्पल के ज़रिए आपको, अ, डेफ-, अ, जो दोनों में का डिफरेंस है वो क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ पे हम इसको कंक्लूड कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, asset यानी ऐसी कोई भी चीज़ रहेगी जो कि आपको पैसा जनरेट करेगी और आपको देगी, और liability यानी कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आपसे पैसा कंटिन्यूस बेसिस पे लेती रहेगी, यानी कि यहाँ पे खर्चा होता रहेगा और यहाँ पे अर्निंग होती रहेगी। यानी कि liability अगर आपकी बढ़ती जाएगी तो इससे आपका खर्चा बढ़ते जाएगा और asset अगर आपकी बढ़ती जाएगी तो इससे आपकी अर्निंग बढ़ती जाएगी। तो financial फ्रीडम अगर हमें चाहिए तो हमारा मेन गोल यही होना चाहिए कि हम किस तरह से हमारा asset कॉलम बढ़ाए और liability कॉलम को कम करते करते पूरी तरह से, अ, यानी कि मिनिमम करने की कोशिश करें, राइट। कुछ लायबिलिटीज़ तो डेफिनेटली हमें, अ, यानी कि हमें देनी ही पड़ती है, कुछ ऐसे भी रहती है कि वो करनी ही पड़ती है हमें, तो मिनिमम करने की हम कोशिश करें और asset कॉलम जो है वो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम बढ़ा सके वो बढ़ाने की कोशिश करें। धीरे धीरे स्लोली स्लोली आपको ये डिफरेंस समझ में आएगा और स्लोली स्लोली जब भी आप आपके लायबिलिटीज़ को कम करेंगे और आपके asset को बढ़ाते जाएंगे तो डेफिनेटली कुछ सालों बाद एक ऐसा समय आ जाएगा कि जहाँ पे आपके, अ, लायबिलिटीज़ निग्लिजिबल रहेंगे और आपके asset कॉलम में बहुत ही अच्छी खासी asset रहेगी और जो आपको कंटिन्यूस बेसिस पे मंथली बेसिस पे income देती रहेगी। और जब भी मान लीजिए कि कुछ ऐसी asset आप प्रिपेयर करेंगे और जो आपको मंथली बेसिस पे अर्निंग देती रहेगी और आपका मंथली जो गुजारा रहता है उससे हो पाएगा, तो अगर उस तरह की सिचुएशन बनेगी तो आप डेफिनेटली financial फ्रीडम की तरफ बढ़ते जाएंगे, राइट। तो इस तरह से हम financial फ्रीडम भी अचीव कर सकते हैं asset कॉलम को बढ़ाकर। तो ये बेसिक डिफरेंस है asset और liability के बीच में। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आ, मैंने आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश की है। यहाँ पे हमने बेसिक डिफरेंस देखा है asset और liability के बीच में। तो ये वीडियो थ्रू हमने जो भी देखा, आ, मुझे लगता है आपको डेफिनेटली इससे फ़ायदा हुआ होगा। आप डेफिनेटली asset कॉलम बढ़ाने पर ध्यान दीजिए, right. As a learning purpose हमने जो भी डिस्कस किया है डेफिनेटली आपको इससे फ़ायदा हुआ होगा। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और, और अगर आप अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके आगे एक बेल आइकॉन आएगा उस पर क्लिक कीजिए, राइट। उससे आपको हमारे चैनल के जो भी रेगुलर वीडियोज़ है उसके अपडेट्स मिलते जाएंगे। और अगर आपको stock market रिलेटेड एजुकेशन चाहिए तो हमारे चैनल पे ज्वाइन बटन का एक फीचर है, सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक करके भी आप हमारे चैनल का मंथली प्लान ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको stock market रिलेटेड भी नॉलेज मिलता जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thank you.